गुरु भगवान के शुक्राने हैं। पहले एक दो प्रश्न ले लेते हैं, फिर गीता ले लेंगे, फिर उसके बाद फिर प्रश्न ले लेंगे। सबसे पहले तो देखिए एक बात ध्यान देने की है। भगवान हमको रोज सुबह एक नई सुबह देते हैं। रोज सुबह एक नई सुबह हमको मिलती है। अब उस सुबह का शुभारंभ हम कैसे करते हैं? क्या भगवान का शुक्राना मानते हैं? हे नाथ, हे प्रभु, आपने हमें फिर से एक नई सुबह दी है। आज का दिन हम दो चीज़ें हैं। शरीर संसार से मिला है, संसार की सेवा करेंगे, और हम स्वयं भगवान के हैं, हम भगवान को याद कर रखेंगे। एक प्रश्न है, गुरुवाणी में सुनते हैं, अपने विवेक का आदर करें, कृपया से समझाएं। तो यही है, विवेक का आदर क्या है? विवेक क्या है? सत असत का विवेचन, सत्य और असत्य को ठीक ठीक जानना। सत्य क्या है? परमात्मा, भगवान। असत्य क्या है? ये संसार। संसार दुखालयम अशाश्वतम, ऐसा गीता भगवान ने कहा। जिनको ज्ञान नहीं है, थोड़ी थोड़ी नॉलेज है, थोड़ा थोड़ा ज्ञान है, उनके लिए संसार दुख रूप है। जिनको पूरा ज्ञान है उनके लिए संसार दुख रूप नहीं है, भगवत स्वरूप है। जिनको ज्ञान बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल नहीं है, जीरो है, जानते ही नहीं ज्ञान क्या, भगवान क्या, उनके लिए संसार थोड़ा सा सुख रूप है। वो कहते हैं संसार में सुख है और वो सुख की तलाश करते हैं, सुख की खोजना करते हैं, चाहे वो पैसे में हो, चाहे वो मटेरियल चीज़ों में हो, गाड़ी में हो, बंगले में हो, एक दूसरे शहर में एक बड़ा सा फ्लैट हो, बड़ी सी बिल्डिंग में ऊंचे से फ्लोर पर एक फ्लैट हो, जहाँ जहाँ जिसकी जैसी जैसी भावना है वो उस जगह सुख ढूंढते हैं। लेकिन आश्चर्य की बात है, सुख बाहर नहीं है, सुख भीतर है। जिन खोजा तिन पाइया, गहरे पानी पैठ। भीतर है सखा तेरा सखा, मन लगा के देख, अंतःकरण में ज्ञान की ज्योति जला के देख। तो जिन्होंने पाया सुख आनंद, उन्होंने अंदर ही पाया।
एक कहावत भी है, मन चंगा तो कठौती में गंगा, कठौती रेगिस्तान। मन चंगा, मन खुश है तो रेगिस्तान में भी खुश है, रेगिस्तान में भी पानी है। योग वासिष्ठ में एक कथा आती है, एक माँ अपने बच्चे को कहानी सुना रही थी कि बेटा तीन बच्चे नहाने के लिए गए, ऐसी नदी में कूद पड़े जिसमें पानी नहीं था। बच्चा बड़ा खुश हुआ, उसको समझ में नहीं आया क्या कह रही है माँ के, ऐसी नदी में कूद पड़े नहाने के लिए जिसमें पानी नहीं था। उन्होंने भोजन किया, खाना खाया, उस थाली में तलाई नहीं था, बिना तले की थाली थी, रिंग बाहर की, उसमें रख के खाना खाया, कैसे रखा जाएगा। तो मृग तृष्णा का जल जैसे होता है, दिखता है होता नहीं, ऐसी संसार के बारे में ज्ञान में कहा गया ये दिखता है, पर इस, इसमें सत्यत्व की भावना करना वो अज्ञान है, मिलेगा कुछ नहीं किसी को। इन द लास्ट, आखिरी समय में सब कुछ खाली खाली, कुछ नहीं मिलता किसी को, साथ कुछ नहीं जाता किसी के, सब यहीं रह जाता है, संसार का संसार में ही रह जाता है। तो शरीर संसार से मिलाता है, इसको संसार की सेवा में लगा दो, बहुत बढ़िया बात है। संसार की सेवा में लगा रहेगा, इसका कर्जा निपट जाएगा, हमको दोबारा जन्म मरण के चक्कर में नहीं आना पड़ेगा। हम भगवान के हैं, अपने मन को भगवान में लगा दें, मन को भगवान में लगा देंगे, भगवान में रहेगा, आखिरी समय में भगवान याद आएंगे। क्यों नहीं, जब जीवन भर हमने लगाया है। हम कहते बार बार मन हमारा इधर उधर चला जाता है, चला जाता होगा, चला जाता होगा मन ना, पर हम स्वयं, हम स्वयं तो भगवान के हैं। इस बात को देखिए, दिखा नहीं सकता कोई, गुरु दिखा नहीं सकते इसको, केवल हमको बता सकते हैं। ये सब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट नहीं है। हमारे गुरु बहुत कहा करते थे शुरू में, तुम जिस ज्ञान के लिए आए हो ये एक सब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट नहीं है। तुम आत्मा को देखना चाहोगे, परमात्मा को देखना चाहोगे, नहीं देख पाओगे। ये तो भावनाओं में भक्त लोग भगवान को देखते हैं, वो एक अलग कंसेप्ट है। पर जो ज्ञान है, जो सही समझ है, देखिए एक पढ़े लिखे आदमी को आप भगवान का कंसेप्ट बताएंगे, अगर वो नहीं मानता तो वो नहीं मानेगा, वो कहेगा दिखाओ, दिखा हम सकते नहीं। ये बड़े-बड़े महात्मा लोगों के पास ये जो साधक लोग जाते हैं, कहते हैं हमको एक बार भगवान के दर्शन करा दीजिए। वो कहते हैं भाई हम दर्शन नहीं करा सकते, हम बता सकते हैं तुमको। तुम्हारी जिज्ञासा, तुम्हारा प्रेम, तुम्हारा शौक, तुम्हारी लगन, तुम्हारा जुनून भगवान तक पहुंचा देगा तुमको। मेहनत तुम्हें करनी है। हम बता सकते हैं, रास्ता बता सकते हैं, रास्ता दिखा सकते हैं, मेहनत तुम्हें करनी है, मंजिल को तुम्हें ही पाना है। आखिर में जो भगवत दर्शन या जो भी होता है वो तुम्ही को करना है, तुम्हारी मेहनत से होगा, या कहो तुम्हारे प्रेम से होगा, तुम्हारे निश्चय से होगा। तुम्हारा निश्चय, तुम्हा-, तुम्हारी मेहनत, तुम्हारा प्रेम काम आएगा।
बहुत सारी बातें हैं ज्ञान में, भक्ति में, बहुत सारी बातें हैं, पूरी बातें समझना बहुत मुश्किल है। थोड़े में इतना समझ लीजिए, शरीर संसार से मिला है, संसार की सेवा में लगा दो। हम भगवान के हैं, जितना हो सके भगवान को याद रखें। एक मन भगवान की याद में लगा रहे। एक मन हमारा, दो मन होते हैं हमेशा, आप देखते हैं। एक एक से काम कर रहे होते हैं हम, एक कहीं कहीं घूम रहा होता है, बातें आ रही होती हैं माइंड में। ऐसे नहीं पता चलेगा, जरा सा ध्यान देंगे मन में क्या चल रहा है तो अरे तो विचारों में खोया हुआ था, विचार चल रहे थे। एक मन में विचार चलते रहते हैं, एक मन उस समय काम में लगा रहता है। हमेशा हमारे दो मन होते हैं। तो गुरु ने कहा काम वाला मन काम में लगा दो और जो बेकार में चल रहा है इधर उधर उसको भगवान में लगा दो। तो क्या करो, नाम ले लो, कोई नाम ले लो, भगवान का नाम लेते रहो, नाम जप की आदत डाल लो, मंत्र जप की आदत डाल लो। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। नाम चलता रहे, मंत्र चलता रहे, आदत बन जाएगी तो चलता रहेगा। बहुत बहुत सारे लोग कहते हैं हमारा नाम जप चलता रहता है, काम करते रहते हैं, नाम जप चलता रहता है। कितनी बढ़िया बात है, ये इनकी मेहनत है। आप कहेंगे हमारा नहीं चलता तो मेहनत करो, आप मेहनत करो, चलेगा। कोई भी चीज़ जो आदमी को पसंद होती है वो उसको बार बार याद आती है। आपने कोई गाना सुना किसी पिक्चर का, वो गाना आपको पसंद आ गया, वो बार बार याद आएगा, दिमाग में घूमता रहेगा वो गाना। तो जब गाना घूम सकता है तो भगवान का नाम नहीं घूम सकता, मंत्र नहीं चल सकता, अवश्य चल सकता है। पर वो दो चार दिन गाना चलता है, उसके बाद वो भी भूल जाते हैं। तो कोई नहीं, दो चार दिन तो चलाओ आप नाम जप, मंत्र जप को दो चार दिन तो चलाओ, फिर कि फिर देखेंगे, फिर शुरू कर लेंगे, फिर कुछ और तरह से सुन लेंगे, कोई और धुन सुन लेंगे। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण, तो ये धुन चलने लगेगी। दो चार दिन बाद भूल जाते हैं, हरे कृष्ण हरे कृष्ण, कोई और धुन सुन लेना, फिर उसको चलाओ, फिर कोई और धुन सुन लेना। धुन तो बहुत हो गई, चलो तो आप वैसे करो, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, ऐसे। देखिए मेहनत तो करनी पड़ेगी, कोई काम बिना मेहनत के नहीं होता। हाँ, एक काम होता है, गुरु ने बताया, अगर हम ज्ञान समझ लें एक बार ठीक से तो फिर मेहनत नहीं है, फिर सिर्फ विश्वास और निश्चय की बात है। देखिए गुरु ने कहा दो चीज़ें हैं संसार में, एक जड़ माया है, संसार है, और एक परमात्मा है, निराकार चेतन तत्व परमात्मा है।
जड़ संसार, शरीर, माया, ये सब हमको दिखता है। ये शरीर, ये संसार, ये चीज़ें, ये वस्तुएं, ये पैसा, ये मान सम्मान, ये मकान, दुकान, ज़मीन, जायदाद, ये सब हमको दिखती है। ये सब संसार है। लोग दिखते हैं, ये सब संसार है। भगवान निराकार चेतन तत्व हैं, ऐसे नहीं दिखेंगे इन आँखों से। ज्ञान की बात कर रहे हैं, आपको भक्ति मत लाइएगा बीच में। भक्ति की बात चले तो फिर भक्ति की बात चलेगी, फिर ज्ञान लेने आएंगे। कहीं भावना काम करती है, कहीं शब्द काम करते हैं, ध्यान दीजिएगा। कहीं शब्दों को पकड़ना होता है, कहीं भावना को पकड़ना होता है। दोनों को खिचड़ी पका देंगे, कहीं नहीं पहुंचेंगे, कंफ्यूज हो जाएंगे। कंफ्यूज ना हो इसके लिए ज़रूरी है जब भक्ति चले तो भक्ति ही चले, ज्ञान चले तो ज्ञान चले, और दोनों को मिक्स कर देते हैं लास्ट में सबसे ऊपर। वहाँ भगवान एक हैं, न वह संसार है न कुछ है। वासुदेव सर्वम, जो गीता भगवान ने कहा, सर्वत्र भगवान ही भगवान है, संसार नाम की कोई चीज़ नहीं है। जैसे बहुत सारे घड़े रखे हैं, कोई काला, कोई पीला, कोई नीला पेंट कर दिए गए हैं। अब हम कहेंगे नीला घड़ा, ये काला घड़ा, ये, ये हरा घड़ा, ये लाल घड़ा, ऐसे बोलो। मिट्टी देखो तो मिट्टी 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 मिट्टी, सब एक मिट्टी है। तो तत्व दृष्टि से है ही भगवान, है ही निराकार चेतन तत्व, है ही तत्व, है ही भगवान। व्यवहारिक दृष्टि से देखेंगे तो है ही संसार, ये अच्छा आदमी है, बुरा आदमी है, ऐसा है वैसा है, फलाना ऐसा करता है, फलाना वैसा करता है, घर वाले सुनते नहीं है, मानते नहीं है, कोई ये खाता है, कोई वो खाता है, मना करते हैं, ऐसा मत करो वैसा मत करो, सुनते नहीं है। कितनी सारी बातें व्यवहार में आ जाएंगी। व्यवहार एंडलेस है। दूसरा प्रश्न है, गुरु का अनुभव अपना अनुभव कैसे होता है? गुरु की बात सुनने से, मानने से, निश्चय करने से जो उनका अनुभव है वो हमारा भी हो जाता है। लंबे समय तक जब हम सत्संग सुनते हैं, शुरू में जब अम्मा जी थे तो दिन में तीन बार सत्संग होता था घर में। कुछ लोग तीनों बार आते थे, कुछ लोग, बाकी काफ़ी सारे लोग अलग-अलग टाइम पर जैसे उनको सुविधा होती थी एक टाइम आते थे। हमारा अभ्यास तीन टाइम होता था। तीन टाइम का सत्संग इतना निश्चय पक्का कर देता है। अब तो आपको इतनी सुविधा है, घर बैठे आप यूट्यूब खोलो, बहुत सारे चैनल, बहुत सारी चीज़ें हैं। कोशिश करके ज़्यादा मत देखिए, मन भ्रमित होता है, फिर आपके मन में तरह तरह के प्रश्न आएंगे। कोशिश करके एक ही चैनल को जब हम देखते हैं, एक ही संत को जब हम सुनते हैं, तो उनकी बात हमारे अंदर में बैठती।
मैं क्योंकि अपने को कोई गुरु नहीं मानता या अपने को कोई ऐसा कुछ नहीं मानता, तो इसलिए मुझे कोई ये बात की चिंता नहीं है कि आप किसका सुनते हैं, क्या सुनते हैं। पर जो एक बात है, सही बात है, वो ये है कि आप जब एक व्यक्ति का सुनते हो ना, तो उसकी सारा कंसेप्ट आपका हो जाता है। तो ये जो अनुभव इन्होंने पूछा है, गुरु का अनुभव अपना अनुभव कैसे हो, वो तभी होगा कि जिनको आप गुरु मानते हैं उन्हीं का सुनो और किसी का ज़्यादा कोशिश करके मत सुनो। कभी फॉर अ चेंज लोग सुन लेते हैं, वो एक कंट्रोवर्शियल टॉपिक है, इसको मैं ज़्यादा डिस्कस नहीं कर सकता। तो कोशिश करके हम जब अपने गुरु का सुनते हैं तो हमारी सारी बात क्लियर होती है, अंदर में बैठती है, पक्की होती है, निश्चय पक्का होता है और गुरु का अनुभव हमारा अनुभव हो जाता है। प्रश्न है, एज फिफ्टी ईयर्स है, खाने में मन जाता है, हजम भी हो जाता है, किसी को तो हजम नहीं होता तो उसको तो कह दिया जाएगा भाई आप मत खाओ, आप कह रहे हैं हजम भी हो जाता है, ये भी बात है, पर अंदर में आता है कि सही नहीं है। ये कौन कह रहा है सही नहीं है? आपको खाने का शौक है। देखिए दुनिया में जितने आदमी हैं, मैंने ये फील किया है, जितने आदमी हैं हर आदमी को एक न एक शौक तो होता ही है। भजनानंदी को भजन का शौक होता है, ज्ञान वाले को ज्ञान का शौक होता है, भक्ति वाले को भगवान का शौक होता है, और संसार वालों को अलग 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 इंद्रियों के विषय हैं, अलग अलग शौक होते हैं। कैसे इंद्रिय रस से ऊपर उठें? अगर आपका प्रश्न है कैसे उठें, तो देखिए ये तो मन को समझाना पड़ता है। खाओ, थोड़ा खा लो, ये आपका तरीका आप खुद सोच पाएंगे आपको कैसे मैनेज करना है। सामने भोजन आता है कैसरोल्स में, आपको कितना लेना है, आप पहले धीरे धीरे घटाओ उसको, मात्रा को धीरे धीरे घटाएंगे तो धीरे धीरे मन हटेगा। हो सकता है एक दिन जोर मारे मन, आप भर के खूब सारा ले लें, खा लो। देखिए एक, एक, एक मुझे अचानक एक साधक का अनुभव आया, याद आया। वो ये कहते थे कि गुरुजी आपकी मैं सारी बातें सुनता हूँ और मुझे मालूम है कि इंद्रियों के विषयों से हमको ऊपर उठना चाहिए, पर मेरा एक कंसेप्ट है, मेरा मन मानता नहीं है और मैं जो चीज़ चाहता हूँ कि ये मैं नहीं करूँ, मेरा मन और ज़्यादा करता है। तो मैं क्या करता हूँ, मैंने एक रास्ता निकाला है। आपकी वाणी में एक बार मैंने सुना था कि अग्नि जल रही है, थोड़ा थोड़ा घी डालते रहो तो और भड़कती है, सामग्री डालते रहो और भड़कती है। तरीका क्या है, घी मत डालो, सामग्री मत डालो, बुझ जाएगी। एक तो ये तरीका है, मेरे से नहीं होता। मैं क्या करता हूँ, घी का कनस्तर ही उड़ेल देता हूँ। जब घी का कनस्तर अग्नि में उड़ेल देता हूँ तो अग्नि बुझ जाती है। मैं क्या करता हूँ, एक दिन खूब खा लेता हूँ, खूब जो चीज़ का शौक़ है इतना कर लेता हूँ उसको, एक दो तीन चार दिन पाँच दिन सात दिन इतना कर लेता हूँ कि मेरा मन ही उब जाता है, मुझे उल्टियाँ आने लगती हैं और फिर मेरा मन बिल्कुल हट जाता है। बहुत कब तक? बहुत दिनों तक।
जो लोग रोकते हैं वो कुछ दिनों तक रोक लेते हैं, फिर उनका मन उछाल मारता है। ये ना टॉपिक बड़े कंट्रोवर्शियल हैं, बड़ी दिक्कत है। बातें करना और बात है, प्रैक्टिकली और बात है। ज्ञान की बड़ी बड़ी बातें बता देना और बात है। मेरे तो जीवन का अनुभव है कि ज्ञान सुनते हैं हम और बोलते हैं हम, जब लगाने की बात आती है तो उसमें कहीं ना कहीं बीच में रह जाते हैं, कहीं ना कहीं पीछे रह जाते हैं। तो क्या करो आप, शुक्राना मानो इस बात का कि 20% ज्ञान तो मेरे जीवन में लगा, अब भगवान जी मेरा मन है कि मैं और राइज करूँ, प्लीज़। खूब भगवान से प्रार्थना करिए, भगवान मैं और राइज करूँ। देखिए कहीं भक्ति लानी पड़ती है, कहीं ज्ञान लाना। आप कहेंगे आ, अभी कहा था एक बार में एक चीज़, समझने के लिए एक बार में एक चीज़, समझने के लिए, जीवन में लाने के लिए तो पूरा ज्ञान, पूरी समझ, पूरी नॉलेज, पूरी भक्ति सब कुछ लाना पड़ेगा। एक किले को जीतना हो तो एक कंसेप्ट है राजाओं का, चारों तरफ से हमला करो, जितने उनके दरवाजे हैं हर दरवाजे से हमला करो, क्योंकि अगर हमने एक ही दरवाजे से हमला बोला और दरवाज़ा तोड़कर घुस गए, हो सकता है वहाँ के लोग दूसरे दरवाजे से निकल के भाग जाएं। तो क्या करते हैं वो लोग, जितने दरवाजे होते हैं वहाँ सब तरफ से हमला करते हैं। ये राजाओं का कंसेप्ट था। तो ये जो, ये जो, ये जो ज्ञानी होते हैं ये लोग भी क्या करते हैं, चार सब इंद्रियों पर हमला करते हैं, मतलब ज्ञान का। मैं आत्मा हूँ, शरीर नहीं हूँ, मैं मन नहीं, मैं बुद्धि नहीं, मैं चित्त नहीं, मैं इंद्रियाँ नहीं, मैं अहंकार नहीं, मैं सोच नहीं, मैं समझ नहीं, मैं विचारधारा नहीं, मैं ये नहीं, मैं वो नहीं, सबको नकारते हुए एक बात पे निश्चित हो जाते हैं, निश्चय कर लेते हैं कि मैं आत्मा हूँ। इसी को भक्ति में कहेंगे मैं भगवान का हूँ, भगवान मेरे हैं, इस पर वो पक्का हो जाते हैं। तो अब आपके ऊपर है, कनस्तर उड़ेल दो या मन को रोकते रहो, भोजन की मात्रा जो आपको समझ में नहीं आता उसकी कम करते जाइए। सलाद और फल, फल साबुत खाने चाहिए, जूस निकाल के नहीं पीना चाहिए, जूस नुकसान करता है। अब देखिए बातें सब कही जाती हैं, देखना आपको है। कुछ लोगों को डॉक्टर बताता है इनको जूस दो, अब आप बोलेंगे जूस नहीं, सत्संग में एक दिन चला था फल देने चाहिए, जूस नहीं। ऐसे नहीं होता, हर बात हर एक के लिए अलग होती है। 80% लोगों के लिए एक बात लागू होती है, 20% अलग-अलग होते हैं। भगवान जी हमारे एक रिश्तेदार हैं, वो बार-बार हमारा वर्षों से अपमान करते आ रहे हैं। एक बार एक छोटी सी बात हमने कह दी, बाद में हमें गिल्टी फील भी हुआ, हमने मन मन में काफ़ी मा-, माफ़ी मांगी, पर अब की बार उन्होंने ज़्यादा अपमान कर दिया। भगवान जी ऐसे में क्या करें? आपको पता नहीं है रिश्तेदारों का क्या काम होता है, गॉसिप करना, और कोई कोई रिश्तेदार होता है वो अपमान करता है, करता ही है और करता रहता ही है। अगर हो सके, अम्मा जी ने तो यही किया, सत्संग में आए, रिश्तेदारों से मन हटा लिया, सत्संग में लग गए। रिश्तेदारों ने धीरे धीरे संपर्क छोड़ दिया कि ये तो सत्संग में लगे हैं, और किसी रिश्तेदार को मत कहिएगा तुम सत्संग में आओ, तुम हमारे साथ सत्संग चलो। मेरे मेरे जीवन का अनुभव मैं आपको बता रहा हूँ, किसी रिश्तेदार को मत कहिएगा तुम हमारे साथ सत्संग में चलो, तुम सत्संग में आओ, क्योंकि वो खुद आएगा, बहुत अच्छा बताएगा और उसके बाद धीरे धीरे आपको ही पीछे खींचेगा। क्या रोज़ रोज़ जाते हो, ये सब क्या है, क्या एक ही बात बोलते हैं, एक ही बात रिपीट होती रहती है, तीन महीना सुन लिया बहुत हो गया, हमने तो सारा सुन लिया, अब हमसे सुन लो तुम, सब रट गया है हमको। उसके बाद वो आपको पीछे करना शुरू कर देंगे, टॉन्ट मारना शुरू कर देंगे। हम भी सत्संग में जाते थे, बुरी तरह करेंगे, अपमान करेंगे आपका और आपको छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि सत्संग उन्होंने समझ लिया है। रिश्तेदारों को दूर रखो सत्संग से, और अगर वो खुद आते हैं तो आएँ। आप कह दो, आप देखिए गुरु कहते हैं हर एक अपने रास्ते चलता है, आप अपने रास्ते चलो, हम अपने रास्ते चलें, आप खुद जाओ, हम खुद जाएं। कोई होते कहते हैं हमको गाड़ी में बीच में ले लेना, कुछ लोग बीच में लेकर के आते हैं, अच्छी बात है, पर धीरे धीरे वही लोग आपको ही परेशान करना शुरू कर देते हैं, लेट करेंगे, आपको देर कर देंगे। बहुत सारी बातें हैं, व्यवहार की बहुत सारी बातें हैं, बड़ा मुश्किल होता है सारी बातों को एक साथ बात करना। खैर, भगवान जी शरीर पर कष्ट क्यों आते हैं? शरीर पर कष्ट क्यों आते हैं? अगर कर्म की थ्योरी को आप मानते हैं तो कर्मानुसार आते हैं। भगवान का कंसेप्ट है तो भगवान की मर्जी से आते हैं। भगवान चाहते हैं हम राइज करें। तकलीफ, कष्ट, दिक्कतें, फेलियर्स, ये सब हमको राइज कराने के लिए आते हैं। हम सीखते हैं कैसे जूझ सकते हैं हम इन चीज़ों से, कैसे हम इनको फेस करें। फेस योर फियर्स, डर लगता है फेस करो, सामना करो। जो जो चीज़ें बनाने में आपको डर लगता है, काम करने में डर लगता है, एक एक काम को रोज़ करो, छोटे छोटे काम को रोज़ करो जिससे आपको डर लगता है। अब ये तो आप समझ पाएंगे, बता पाएंगे आपको किस चीज़ से डर लगता है, उस काम को करिए, कोशिश करिए। कुछ आ, लोग होते हैं, बड़ी एज हो जाती है, माता जी लोग हैं, कहते हैं कंप्यूटर हमसे नहीं चलता। ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप जिस दिन बैठ जाओगे ना, वो चलने लगेगा। आपको करना क्या है, चल नहीं रहा, आप कहोगे ऐसे थोड़ी होता है, उसमें कुछ करना होता है, तो कुछ करना होता है तो सीख लो, कोई सिखा देगा। कोई सिखाता नहीं है, ऐसा नहीं है कोई सिखाता नहीं है, आप प्यार से पूछते नहीं हो, आपके पूछने का तरीका शायद ठीक नहीं होता। आप शौक से सीखोगे ज़रूर कोई सिखाएगा। आप सीख नहीं पा रहे हो तो हर आदमी का मन ख़राब हो जाता है, वो हट जाता है। कोशिश करो, कोशिश करो, कोशिश करो। हर नया काम सीखने की कोशिश करना कोई ख़राब बात नहीं है। बाकी आपका मन नहीं है तो ठीक है, मत करो, वो आपकी मर्जी है, वो आप मर्जी के मालिक हो, आप अपने राजा हैं तो आप वही बने रहिए, कोई बात नहीं है। हाँ, भगवान के आगे हम उनके चरणों की धूल हैं, बाकी संसार में आप जो मर्जी बनना है बनिए, पर भगवान के आगे तो हम उनके चरणों की धूल हैं। गीता में पिछली बार हमारा ये चल रहा था कि दुखों की प्राप्ति होने पर जिसके मन में उद्वेग नहीं होता, सुखों की प्राप्ति में जो सर्वथा निष्प्रह है तथा जिसके राग भय और क्रोध नष्ट हो गए हैं, ऐसा मुनि स्थिर बुद्धि कहा जाता है। देखिए, जीवन में दुख आते हैं सिखाने के लिए, दे आर लर्निंग लेसन्स, हमको राइज कराने के लिए। हम परेशान होते हैं दुख क्यों आ गया, नहीं, दुख का सामना करो। जैसे आप दुख का सामना करना शुरू करते हैं, दुख हल्का पड़ जाता है, दुख हल्का पड़ जाता है, दुख कम लगने लगता है। सामना करो, फेस योर फियर्स। जिस चीज़ से डर लगता है उसका सामना करो, आप डरो मत, सामना करो। तो भगवान कह रहे हैं दुख आने पर उद्वेगित मत हो, उसका सामना करो। सुख आए जीवन में तो निष्प्रह रहो, बना रहे नहीं भगवान आपने दिया है, आपके शुक्राने हैं, आपने जो दिया है उससे सबकी सेवा होती है, सबकी सेवा होती है। कभी-कभी सेवा ज़्यादा भी हो जाती है, थक भी जाते हैं, तो सो जाओ, परेशान मत हो, कमियां मत देखिए, किसी को बुरा मत समझिए। किसी को बुरा समझना ये मन को ख़राब करता है, हमें भगवान से दूर करता है। किसी को भी जब हम बुरा समझते हैं तो वो हमको भगवान से दूर करता है। अच्छी अच्छी बातें पढ़िए, अच्छी अच्छी बातें देखिए। मैं तो आपके लिए इसीलिए रोज़ एक दो वीडियो बनाता हूँ ताकि आप अच्छी वीडियोस देखें। पता नहीं सब लोग देखते हैं नहीं देखते हैं मालूम नहीं, पर अगर आप पूरी देखते हैं, आज भी मैंने एक बच्ची की डाली है, वो बच्ची को टीवी में देखकर मन किया कि मैं भी जिम्नास्टिक्स सीखूं।
तो वो सीखने लगती है। लेकिन देखिए, बच्चे भी आजकल देखा जाता है कि अंदर में द्वेष होता है, तो कोई भी बच्चा जब मेहनत करने लगता है तो उससे और बच्चे द्वेष करने लगते हैं, उसका मजाक बनाने लगते हैं। कितनी ख़राब बात है। लेकिन जो लोग जुनून वाले होते हैं वो रुकते नहीं हैं। तो बच्ची करती गई करती गई, उसकी ड्रेस भी फाड़ दी दूसरे बच्चों ने, जिससे उसको जिम्नास्टिक्स कर, करके दिखाना था जजेस के सामने, उस ड्रेस को फाड़ दिया। अब वो सादा टी शर्ट और सादा अपनी जो स्लैक्स होती है उसमें उसको करना पड़ा, पर उसने हार नहीं मानी। तो इस तरह की चीज़ें हमको मोटिवेट करती हैं। जीवन में हार मत मानो। सब तरह के लोग हैं, कोई अपमान करता है, कोई बुरी तरह बोलता है, कोई चिड़चिड़ाता है, कोई ज़्यादा बोल करके हमारा मन ख़राब करता है, कोई हमको भगवान से दूर करता है। तरह तरह के तरह तरह के लोग हैं। आप हार मत मानो, बुरा मत मानो, अपने रास्ते लगे रहो। बाहर कुछ मत कहो किसी से, अंदर में एक जुनून होना चाहिए, भगवान मुझे आप चाहिए, हे नाथ मेरा मन आप में लगे, मैं किसी को बुरा करके न देखूं, मेरा मन आप में लगे, मेरा प्रेम आपसे बढ़े, हे नाथ मेरी प्रार्थना है, मेरी प्रार्थना स्वीकार कीजिए, मेरा मन आप में लगे। अगर नहीं लगता मन तो बार बार भगवान से कहिए, भगवान मेरा मन नहीं लगता आप में, मैं कैसे करूं, आप लगाइए मेरे मन को, मेरे से नहीं लगता, मेरी शक्ति सामर्थ्य नहीं है, मेरे इतनी ताकत नहीं है, भगवान जी आप लगाइए। तो भगवान लगाते हैं। फिर भग माँ अपने बच्चे की नहीं सुनेगी तो कौन सुनेगा? तो भगवान हमारे माँ बाप है ना, माँ है ना हमारी, उनसे ही तो हम आए हैं और कहाँ से आए हैं, और उन्हीं के पास वापस जाना है, उन्हीं में समा जाना है, वही हमारे सब कुछ है। ये दुनिया तो बेगानी है, बेगानी मतलब जो दूसरा होता है, दूसरा मतलब वो हमको नहीं मिल सकता। दुनिया हमको नहीं मिलेगी, कभी नहीं मिलेगी। कैसे? लास्ट में सब छूट जाएगा, दुनिया साथ नहीं जाएगी हमारे। दीन गंवाया दुनिया खातिर, दुनिया न चाली साथ। गुरु बहुत कहते हैं हमारे कि तुमने अपना समय सारा, अपनी ज़िंदगी गंवा दी इस दुनिया के लिए, और ये दुनिया तुम्हारे साथ नहीं चलेगी, नहीं जाएगी। भगवान को याद करो, भगवान से प्रेम करो, दुनिया में रहो, छोड़ने को नहीं कहते गुरु, दुनिया में रहो, लिव इन द वर्ल्ड, सेवा करो, प्रेम का भाव रखो सबके प्रति, सेवा करो, सेवा कर दो, सेवा कर दो, सेवा, सेवा वाला आप देखेंगे वो फ्री होता है, चाहे जब चला जाए। लेकिन जो मजदूर होता है वो चाहे जब नहीं जा सकता, वो टाइम होगा तभी जा सकता है। तो हम मजदूर की तरह रहते हैं दुनिया में या सेवा वालों की तरह रहते हैं? सेवा वाले तो सेवा करते हैं, वो किसी से बंधे हुए नहीं है, किसी में मन नहीं है उनका, उनका सबसे प्रेम है पर किसी में मन नहीं, उनका भगवान से प्रेम है। हमारा प्रेम भगवान से होना चाहिए। हे नाथ मैं आपका हूँ, आप मेरे हैं।